आपका होस्ट Justforcode. दोस्तों आ गया हूँ अपने एक और अमेजिंग पार्ट लेके PHP CRUD Operation का। यहाँ की प्रीवियस वीडियो में हमने क्या किया था, डॉक्यूमेंटेशन को प्रिपेयर कर लिया था। अब हमें आगे काम करना है, तो इसी यानी कि इसी प्लेलिस्ट में वीडियो जाएगा। इस तरीके का हमें डिजाइन बनाना है, तो सबसे पहले हम डिजाइन बना लेंगे, उसके बाद हम ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। ये देखिए ना, मॉडल खुल के आता है, ये सारा डिजाइन बना लेंगे, उसके बाद ही हम ऑपरेशन परफॉर्म करने का काम करेंगे। तो आइए जरा बहुत जल्द ये डिजाइन बनाएंगे, कोई मसला नहीं होगा, आराम से मैं आपको बताऊंगा। सब कुछ आपने प्रिपरेशन कर लिया है तभी आपको ये काम करना है। देखिए प्रिपरेशन करने का मतलब क्या हुआ, फर्स्ट वीडियो आपको देख लेना है, इसके अंदर ऑलरेडी जा चुका है, ये वीडियो देख लेंगे तभी आपको समझ में आएगा। इस प्लेलिस्ट को ब्राउज करिए जरा, PHP CRUD Operation, इसमें ऑलरेडी वीडियो जा चुका है, इसको ब्राउज करेंगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा। उसमें डॉक्यूमेंटेशन किया गया, क्या क्या यूज कर, किया जाएगा वो सब बताया गया, प्रोडक्ट के बारे में बताया गया है ना। तो डॉक्यूमेंटेशन आपको प्रिपेयर कर लेना, तभी आपको यहाँ पर काम करना है। सबसे पहले आपको वीएस Code में जो डॉक्यूमेंटेशन कराया गया था उसको ओपन कर लेना है। ये देखिए हमने ओपन कर लिया और इसको ब्राउजर में भी रन कर लेना है। तो ब्राउजर में रन करने के लिए आपको लिखना है लोकल होस्ट, लोकल होस्ट लिखना है और यहाँ पर लिखना है आपको फॉरवर्ड स्लैश देखिए PHP लोकल होस्ट इस तरह से लिख देंगे तो आपको इसके अंदर का सारा फाइल और डॉक्यूमेंटेशन दिख जाएगा। आपको इसको ब्राउज करना है। ये देखिए PHP CRUD in PHP, इसको कॉपी करेंगे यहाँ से CRUD in PHP, या कॉपी ना करें आप यहाँ पे डायरेक्ट लिख देंगे, कोई मसला नहीं होगा। इस तरह से लिखिए जरा CRUD और हाइफन इन हाइफन PHP, ये मैंने लिख दिया। तो इसके अंदर जो इंडेक्स डॉट html होगा वो रन हो जाएगा, बाय डिफॉल्ट रन हो गया। ये हमारा project हमने प्रीवियस वीडियो में टेस्टिंग किया था, ये सब हटा देंगे, हमें काम करना है अब, ठीक है। तो इसका आप चाहें तो बुकमार्क CREATE कर लीजिए। बुकमार्क CREATE करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे और डन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बुकमार्क CREATE हो गया। देखिए आप दोबारा इस पर डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो आपका ये ओपन हो जाएगा। ये देखिए ना, आपको लिखने की कुछ भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो बुकमार्क जब आप CREATE कर लेते हैं तो डायरेक्ट आप जब भी, जैसे हमने इस पर क्लिक किया तो डायरेक्ट ये ओपन हो जाएगा। ये देखिए ना, बुकमार्क हमने CREATE कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर आइए जरा, इसके बॉडी में सारा कोड हटा दीजिए। बॉडी के अंदर जितना भी कोड था वो सब हटा देंगे। ये देखिए मैंने इस तरीके से यहाँ से सारा कोड हटा दिया। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर क्या लिखना है, PHP CRUD, कॉपी कर लीजिए इस चीज को। तो आप देख के लिखेंगे, आपके अंदर तो होगा नहीं तो कैसे आप कॉपी करेंगे। यहाँ पर मैंने एच वन का यूज किया इस तरीके से और कंट्रोल we इस तरीके में डिफाइन कर दिया। रिलोड करेंगे तो देखिए कुछ नॉर्मल सा यहाँ पर दिखेगा। ये देखिए नॉर्मल सा इस तरीके से दिखा। हमें इसको यहाँ पर दिखाना है सेंटर में और इसको बोल्ड दिखाना है, इसका कलर भी चेंज करना है। तो आइए जरा सबसे पहले इसमें क्लास लगाएंगे इस तरीके से, text hyphen center, text hyphen center, ये क्लास लगा देंगे। उसके बाद आपको टेक्स्ट, टेक्स्ट हाइफन डेंजर ये क्लास लगाना है, इससे कलर चेंज हो जाएगा उसका, ठीक है। उसके बाद आपको एफ डब्ल्यू बोल्ड, तो फॉन्ट वेट बोल्ड इसका मतलब हो गया, ठीक है। तो एफ डब्ल्यू बोल्ड लगाएंगे। अब इतना करने के बाद ये सेंटर में हो जाएगा, ये देखिए ना इस तरीके से दिखा। इसमें थोड़ा पैडिंग देंगे ताकि ये ऊपर से नीचे दिखे, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें आइए जरा पी हाइफन फोर ये दे देंगे, पैडिंग फोर। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो ये हमारा कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये देखिए ना इस तरीके का PHP CRUD Operation जिस तरीके से यहाँ पर दिख रहा है वैसे ही वहां पर भी दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पर अब हमें क्या करना है, इसके जस्ट नीचे एक रो बना लेना है। ये देखिए तो ये कंटेनर बनाएंगे, उसके बाद हम रो बनाएंगे। तो आइए जरा इसके नीचे, यानी कि जो एच वन है इसके जस्ट नीचे आपने इतना काम कर लिया एच वन में, मैं इंटर कर देता हूँ ताकि आपको सब कुछ दिखे सही से। ये देखिए ना एच वन में बस आपको इतना क्लास लगा देना है, ध्यान से देखिए।
एच वन में है ना, ये सारी क्लासें लगा देना, ये आपका काम हो गया। उसके बाद एक डॉट रो ले लेना है, सॉरी सबसे पहले कंटेनर ले लेंगे, तो डॉट लिख के कंटेनर लिखेंगे तो उसमें क्लास लग जाएगी कंटेनर। तो ये bootstrap की क्लास है और ये सारी क्लासेस भी bootstrap की हैं। एफ डब्ल्यू बोल्ड का मतलब हो गया फॉन्ट वेट बोल्ड। कंटेनर ले लिया मैंने, ठीक है, इसके अंदर एक रो ले लेना है तो रो ले लेंगे इस तरीके से। उसके बाद डॉट लगे column hyphen M D hyphen twelve, M D hyphen twelve, ये मैंने डिफाइन कर दिया इस रो के अंदर, ठीक है। अब इसके अंदर आपको काम करना है, लेकिन उससे पहले ये जो कंटेनर है, यानी कि जो आपका मेन कंटेनर, इसमें देखिए बीजी बीजी वाइट और इसके शैडो दे देना है, इसमें पैडिंग दे देना है। तो यहाँ पर कंटेनर के अंदर आइए जरा, यहाँ पर हम लोग बीजी हाइफन वाइट डिफाइन करेंगे इस तरीके से। उसके बाद शैडो देना है तो यहाँ पर लिखेंगे हम शैडो हाइफन एस एम या एल जी डिफाइन करिए, शैडो एल जी, और इसमें पी हाइफन फोर डिफाइन कर दिए। तो देख लेते हैं हमारा कंटेनर कैसे बना। यहाँ पर आइए रिलोड करिए तो कंटेनर आपका कुछ इस तरीके से दिखेगा, ये देखिए ना इस तरीके से दिखा। तो इतना करने के बाद ही आपको काम करना है। अब आपको क्या करना है, जो आपका कॉल एम डी ये ट्वेल्व है इसके अंदर आना है। सबसे पहले आपको एक डिव ले लेना है, तो डॉट लगा के इसमें जो है डिव ले लीजिए। तो मैंने डिव लिखा डायरेक्ट इस तरीके से। इसके अंदर दो और डिव लेना है, ठीक है, तो डिव इंटू टू कर देंगे। तो इसके अंदर मैंने दो डिव लिया है, देख लीजिए जरा, डिव के अंदर दो डिव, कॉल एम डी ट्वेल्व, इसके अंदर ये डिव, उसके बाद ये डिव, ठीक है। अभी इस डिव में आपको काम करना है, लेकिन उससे पहले देखिए इन दोनों डिव में काम कर लेंगे। यहाँ पर आपको क्या लिखना है, जैसे यहाँ पर at the rate just for code लिखना है, आप कुछ भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं कि आप at the rate just for code ही लिखे, तो आप कुछ भी लिख सकते हैं। और इसके अंदर बटन भी बनाना है, तो पहले वाले डिव में, यानी कि जो पहला वाला डिव है, इसमें एच वन का यूज करिए, एच टू का यूज करिए, और इस लिख दीजिए at the rate just for code, ये मैंने लिखा, ठीक है। उसके बाद नीचे वाले यानी कि दूसरा वाला जो बटन है, इसमें बटन डिव है, उसमें बटन बनाना है, तो बटन का यूज करेंगे और इंटू टू करेंगे, बटन इंटू टू इस तरह डिफाइन करेंगे और इंटर कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है। इसमें आपको क्या लिखना है, यहाँ पर देख के लिखेंगे, तो आइकन भी लगाना है और लिखना भी है, तो डेल हाइफन डिलीट ऑल और ऐड न्यू यूजर इस तरीके से लिखेंगे। तो नीचे यानी कि इधर वाले में दोनों में सबसे पहले एंटर करके आइकन लगा लीजिए। तो आई टेक का यूज करेंगे इस तरीके से, आपके पास फॉन्ट ऑसम का लिंक हो गया ही, क्लास लगाएंगे और यहाँ पर एफ ए फाफा हाइफन माइनस इस तरीके डिफाइन करेंगे और इसमें मैं प्लस डिफाइन कर देता हूँ, फाफा हाइफन प्लस, ठीक है, ये मैंने डिफाइन कर दिया। और इसके जस्ट बगल में मुझे टेक्स्ट भी लिखना है, तो यहाँ पर भी इंटर कर लीजिए, यहाँ पर भी इंटर कर लीजिए, कंट्रोल जेड, मैंने कुछ ज़्यादा दबा दिया, तो यहाँ पर मैं इंटर कर लेता हूँ और यहाँ पर भी इसके जगह स्पेस देके, यानी कि एक स्पेस दूंगा इस तरीके से, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ डिलीट ऑल, डिलीट ऑल, ये मैंने लिखा। और यहाँ पर मैं लिखता हूँ add new user, add new user, इस तरीके से मैं यहाँ पर लिख दूंगा, ठीक है। ऑल हटा देंगे यहाँ से, ठीक है। तो देखिए जरा कैसा ये दिखेगा। सबसे पहले रिलोड करके टेस्टिंग कर लीजिए। अब यहाँ पर आकर रिलोड करेंगे तो हमारा कुछ इस तरीके से दिखेगा ये, ठीक है। एक साइड आपका at the rate just for code दिखना चाहिए, एक साइड आपका बटन दिखना चाहिए। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, उससे पहले बटन में कुछ काम कर लेते हैं, फिर वो काम करेंगे। तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिए और इस वाले बटन में, यानी कि दोनों बटन में साथ में क्लिक कर लीजिए, ऑल्ट दबा के क्लास क्लास लिखेंगे। अगर आप साथ में नहीं क्लिक कर पा रहे हैं तो आपको एक एक करके लिखना है, है ना। तो क्लास लिखेंगे हम, इसमें सबसे पहले आपको बीजी हाइफन डेंजर ये क्लास लगाना है। टेक्स्ट हाइफन व्हाइट ये क्लास लगा देना है इस तरीके से, और text hyphen bold F W bold ये डिफाइन करने तो F W hyphen bold F W bold ये डिफाइन कर देंगे, यानी कि तीनों क्लासेस लगा देना और इसमें आपको B T N hyphen primary define कर देना है। B T N hyphen primary देख लेते हैं कौन सा कलर है इसमें। तो B T N hyphen success है इसमें, प्राइमरी नहीं है तो यहाँ पर B T N hyphen success define कर देंगे, यानी कि ये सक्सेस कलर होता है, ठीक है, इसे डिफाइन कर देंगे। आप रिलोड करके अगर आप टेस्टिंग करेंगे तो हमारा बटन कुछ इस तरीके से यहाँ पर नीचे की तरफ दिखेगा। अच्छा, इसके अंदर हमें एक और क्लास लगा देना चाहिए बी टी एन नाम का, तो यहाँ पर आप आइए इसके अंदर, ताकि ये डेकोरेट हो। अच्छा, बॉर्डर जीरो कर दिया इसका, तो यहाँ पर डिफाइन करिए बॉर्डर हाइफन जीरो, बीटीएन मत लगाइए, इसमें बॉर्डर हाइफन जीरो कर दिए तो ये बॉर्डर इसका जीरो हो जाएगा। ये देखें ना, इस तरीके से दिखा। इसमें हमें पैडिंग वन देना है दोनों में ही, तो पी हाइफन वन लगा देंगे तो इसमें थोड़ा पैडिंग आ जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग कर लेते हैं इस चीज़ की। मैंने रिलोड किया तो देखिए इसमें थोड़ा पैडिंग आ गया। अब ये बटन हमारा इधर दिखना चाहिए और at the rate just for code इधर दिखना चाहिए। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसका जो मेन कंटेनर, देखिए ये जो डिव है आपका, उसके बाद ये एक डिव है, ठीक है, इसका मेन कंटेनर कौन हुआ, ये हुआ, ठीक है, ये ये वाला डिव, इसलिए हमने इसमें रखा था। क्लास डिफाइन करिए इसमें D hyphen flex, D hyphen flex define करेंगे इस तरीके से। उसके बाद जस्टिफाई हाइफन कॉन्टेंट, तो जस्टिफाई, जस्टिफाई हाइफन कंटेंट इस तरीके डिफाइन करेंगे और हाइफन सेंटर इसे डिफाइन कर देंगे। अच्छा, सेंटर नहीं डिफाइन करेंगे, यहाँ पर बिटवीन डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो बिटवीन करने से क्या होगा अभी मैं समझाता हूँ आपको। ये देखिए justify hyphen content hyphen between define करने से ये जो है at the rate just for code इधर रहेगा और ये दोनों बटन इधर चले जाएंगे। रिलोड करिए जरा, ये देखिए ना बटन इधर आ गया, लेकिन बटन आपका एग्जैक्ट सेंटर में नहीं है, तो सेंटर में बटन रहना चाहिए। इसके लिए क्या करेंगे हम अलाइन आइटम का भी यूज करेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पर डिफाइन करिए जरा अलाइन हाइफन आइटम्स, आइटम्स होता है ध्यान से लिखेंगे और यहाँ पर सेंटर कर देंगे, तो अलाइनमेंट भी इसका सेंटर में हो जाएगा। रिलोड करेंगे इस तरीके से, देखिए बिल्कुल अलाइनमेंट सेंटर में हो गया। अब हमें क्या काम करना है, इसको हमें इसमें काम करना है। तो इसका देख लीजिए कलर क्या है, इसका कलर व्हाइट है, लेकिन उससे पहले इसका बीजी इन्फो लगाना है। तो मेन जो आपका डिव है ये वाला, ये जो इसमें डिफ्लेक्स आपने लगाया, इसमें आप लगाइए जरा BG hyphen primary, BG hyphen primary, ये डिफाइन कर देंगे ठीक से। तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर भी यहाँ पर कलर, बैकग्राउंड कलर आ जाएगा। देखिए कलर आ गया, लेकिन इसमें थोड़ा पैडिंग देना है और इसको हमें चेंज करना है कलर व्हाइट में, ठीक है। तो padding hyphen P hyphen three कर दिए, पैडिंग थ्री, और ये जो आपका टेक्स्ट होगा इसको ओपन करिए, इसके अंदर जो टेक्स्ट है ये वाला टेक्स्ट, इसमें क्लास लगाइए जरा टेक्स्ट हाइफन व्हाइट, ये क्लास लगा देंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इसका कलर चेंज होगा। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, देखिए कुछ इस तरीके दिखा। तो पैडिंग अगर ज़्यादा हो रहा है, ये देखिए इसमें थोड़ा कम पैडिंग है, तो हम इसको कम कर देंगे। और इसमें एफ डब्ल्यू बोल्ड भी मेरे ख्याल से नहीं लगा हुआ है, तो यहाँ पर भी नहीं लगाएंगे, लेकिन पैडिंग थोड़ा कम कर देंगे। तो ये जो आपने पैडिंग हाइफन थ्री लगाया, इसको टू करके देखते हैं कि कम होता है कि नहीं। रिलोड करेंगे तो थोड़ा कम हो जाएगा, अब बिल्कुल ठीक है। नहीं और भी कम करेंगे तो इसको वन कर दीजिए जरा, पैडिंग हाइफन वन करिए, यानी कि पैडिंग वन करेंगे। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, बिल्कुल ठीक है। अब ये हमारा बन गया। अब इसके जस्ट नीचे हमें टेबल बनाना है इस तरीके से। तो टेबल बनाने के लिए हम एक और रो लेने वाले हैं नीचे की तरफ। ये रो, ये जो आपने रो लिया था इसको मिनिमाइज करिए, इसके जस्ट नीचे डॉट ला के एक और रो ले लीजिए। ठीक से मैंने रो ले लिया।
Dot column hyphen M D hyphen twelve, बारह का कॉल्यूम लेंगे। उसके बाद अब आपको इसके अंदर टेबल बनाना है, तो डॉट लगा के सबसे पहले टेबल लिखिए और इसमें डॉट लगा के टेबल क्लास दीजिए। तो ये bootstrap की सारी क्लासेस हैं, मैं अपने मन से कुछ भी नहीं लिख रहा हूँ। टी हेड ले लेंगे, टी हेड के बाद आपको टी आर ले लेना है और इस टी आर के अंदर कितना टी डी बनाना है वो यहाँ से काउंट करेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ टी हेड बनाना है तो यहाँ पर टी एच लिखेंगे इंटू एट कर देंगे तो एक ही बार में आठ टी एच बन जाएगा। सभी के अंदर जाएंगे एक ही साथ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ एस आर, यानी कि सीरियल नंबर सबसे पहले हो जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा आपका प्रोफाइल हो जाएगा, तो यहाँ पर लिख दीजिए जरा प्रोफाइल। उसके बाद आपका नेम हो जाएगा, यहाँ पर नेम कर दीजिए इस तरीके से, सॉरी नेम कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा ईमेल, तो ईमेल कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा पासवर्ड, नहीं डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे फिर पासवर्ड, तो डी ओ बी लिख दीजिए इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा मोबाइल, तो मैंने मोबाइल कर दिया इस तरीके से, और यहाँ पर हो जाएगा पासवर्ड, पासवर्ड मैंने डिफाइन कर दिया। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा एक्शन, ठीक है, इस तरीके से मैंने डिफाइन कर दिया एक्शन। अगर रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, यहाँ पर आइए, मैंने रिलोड किया इस तरीके से, ये देखिए सारा दिखा, लेकिन ये थोड़ा नीचे दिखना चाहिए, इसके थोड़ा नीचे दिखना चाहिए। इसके लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पर ये जो टेबल है इसके रो, यानी कि जो इसके ऊपर जो रो है इसमें एम टी हाइफन फाइव ये लगा देंगे, तो ये मार्जिन टॉप फाइव यानी कि थोड़ा नीचे दिखेगा, ये देखिए ना, और सारा डेटा हमारा सेंटर में दिखना चाहिए, तो मार्जिन टॉप फाइव ज़्यादा हो रहा है इसलिए एम टी हाइफन फोर लगा देंगे, और सारा डेटा टेबल का जितना भी डेटा वो सेंटर में दिखेगा, इसलिए टेक्स्ट हाइफन सेंटर लगा देंगे टेबल के अंदर। ये जो टेबल है ना इसके अंदर टेक्स्ट हाइफन सेंटर लगा देंगे। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो देखिए सारा टेक्स्ट आपका सेंटर में दिखा इस तरीके से, और यहाँ पर ये दिखा। अब हमें क्या करना है, इसके जस्ट नीचे टीडी बनाना है, इस तरीके से टीडी बनाना है। तो टीडी बनाना बड़ा ही आसान है। ये जो टी हेड है इसको मिनिमाइज कर दीजिए और इसके नीचे टी हेड के नीचे आपको टी बॉडी बनाना है। टी बॉडी के अंदर टी आर और कितना टी डी था उसके अंदर, सॉरी कितना टी एस था, काउंट करिए one two three four five six seven और एट टी एच बना, टी डी बनाना है, तो टी डी इंटू एट ये डिफाइन कर देंगे तो आठ बार आपका टी डी बनेगा। सबसे पहले आपको सीरियल नंबर वन लिख देना है, उसके बाद आपका जो है प्रोफाइल, तो प्रोफाइल में I M G tag होगा इसलिए यहाँ पर I M G tag define करेंगे और किसी भी तरह का इमेज यहाँ पर आप लगा देंगे। जैसे मैं एक फोल्डर से बाहर निकलता हूँ तो मेरे पास टेस्ट नाम का एक इमेज पड़ा हुआ है डेस्कटॉप पे ही, नहीं मतलब ये जो इमेज हमारा इमेजेस फोल्डर के अंदर कोई इमेज होगा मेरे ख्याल से, तो अगर नहीं है तो मैं डाल दूंगा इमेजेस फोल्डर के अंदर एक इमेज। तो यहाँ से जाता हूँ मैं, इसको मैं कट कर दूंगा। ये देखिए मेरे पास एक अवतार डॉट ये पड़ा हुआ है, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और उस फाइल के अंदर जाऊँगा, यानी कि जो हमारा फाइल है दिस पीसी के अंदर जाएंगे इस तरीके से, दिस पीसी, वहाँ पर कुछ फोटो रख देंगे। यहाँ पर आइए जरा, वाई एम सिक्सटी फोर के अंदर जाएंगे, डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर जाएंगे और जो हमारा क्या नाम था उसका project का, P H CRUD in P H P, ये जो इमेजेस है इसके अंदर फोटो रख दिए, इस तरीके से मैंने पेस्ट कर दिया, ये फोटो मैंने रख दिया। इसी फोटो को पहले से हम शो करने वाले हैं। यहाँ पर आइए जरा अपने वी एस कोड में फिर से, यहाँ पर I M G tag हमने लिया था, यहाँ पर इमेज टैग डायरेक्ट यूज करिए इमेजेस के अंदर से, अवतार डॉट वेब पी इसको यूज कर लेंगे तो यहाँ पर आपका I M G tag दिख जाएगा। एक बार देख लेते हैं कि इमेज दिख रहा है कि नहीं। यहाँ पर आकर रिलोड करेंगे तो देखिए इमेज हमारा बहुत बड़ा दिखा, इसको हमें थोड़ा छोटा करना है तो इसके लिए हम विड्थ डिफाइन करेंगे। आइए जरा इसमें आप इस तरीके से डिफाइन करिए विड्थ, इसका विड्थ डिफाइन करिए फिफ्टी, यानी कि W I D T H इसे डिफाइन करें और यहाँ पर फिफ्टी डिफाइन करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो देखिए छोटा हो गया, बिल्कुल ऐसे करना। और राउंडेड यानी कि गोला बिल्कुल राउंड होना चाहिए। इसके लिए क्या करेंगे हम, इसमें क्लास लगाएंगे राउंडेड हाइफन सर्कल। तो क्लास नाम का एक प्रॉपर्टी एट्रीब्यूट लगाइए और यहाँ पर राउंडेड हाइफन सर्कल ये लगा दीजिए इस तरीके से, ठीक है। राउंडेड हाइफन सर्कल रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, देखिए बिल्कुल राउंड हो जाएगा। अभी ये चौकोर में दिख रहा था, अब ये राउंड हो गया, ठीक है। इस तरीके से नेम दिखाना, ईमेल, डीओबी और मोबाइल। तो नीचे की तरफ आएंगे, ये जो नीचे की तरफ टीडी है सारा, यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो गया नेम, तो नेम में मैंने लिख दिया Justforcode, Justforcode ये मैंने लिख दिया। उसके बाद आपका जो है डीओबी है, तो मैंने डीओबी लिखा इस तरीके से और यहाँ पर मैं लिखता हूँ डीओबी। उसके बाद आपका मोबाइल दिखेगा, तो मोबाइल मैंने इस तरीके से लिखा है ना, मैंने ये लिख दिया मोबाइल। और उसके बाद आपका क्या हो जाएगा पासवर्ड, नहीं मोबाइल के बाद क्या है, अच्छा ईमेल यहाँ पर रहेगा, सॉरी, इसके बाद डीओबी रहेगा, कंट्रोल एक्स करिए। ईमेल मैंने लिखा just at the rate Gmail dot com और यहाँ पर आपका रहेगा डीओबी। उसके बाद यहाँ पर आपका रहेगा मोबाइल, तो यहाँ पर मैंने मोबाइल लिखा इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमारा हो जाएगा पासवर्ड, तो पासवर्ड मैंने one two three four five लिखा और यहाँ पर आपका हो जाएगा एक्शन, ठीक है। तो बटन बनाना है तो बटन डिफाइन करिए इस तरीके से, बटन इंटू टू करेंगे तो दो बटन बनाना है इसलिए इंटू टू कर लेंगे इस तरीके से। और यहाँ पर क्लिक कर लीजिए, दोनों में आइकन लगाना है, यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आएंगे इस तरीके से और आई टेक का यूज करेंगे और क्लास लगाएंगे इसमें हम फा, फा हाइफन पेन, मैंने पहले वाले पेन लगाया और दूसरे वाले में मैं ट्रेस लगा देता हूँ, यानी कि ट्रेस का आइकन आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर क्लिक कर लेंगे, यहाँ पर भी क्लिक कर लेंगे इस तरीके से और क्लास लगाएंगे इसमें B T N, B T N hyphen danger ये मैंने लगाया। उसके बाद आपको इसमें और क्लास लगाना है पी हाइफन वन और पी एक्स हाइफन नहीं M X, P X hyphen two, P X hyphen two या पी एक्स हाइफन टू, हाँ ठीक है, इस तरीके से डिफाइन कर देंगे पी हाइफन वन और पी एक्स हाइफन टू। उसके बाद आपको ये जो है आपका यानी कि ये है इसको प्राइमरी कर देना है इस तरीके से, तो यहाँ पर हमने प्राइमरी डिफाइन कर दिया, ठीक है। रिलोड करके टेस्टिंग करते हैं कैसा दिख रहा है। रिलोड करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है, है ना, इस तरीके से दिखा। हम इसको कॉपी पेस्ट करके यानी कि अच्छा एक इसको कॉपी पेस्ट कर लीजिए जरा। तो कॉपी पेस्ट करने के लिए ये जो टी आर है इसको कॉपी पेस्ट करेंगे। यहाँ से टी आर को मैंने कट कॉपी किया, कंट्रोल सी करके यहाँ पर कंट्रोल भी करूंगा, इसके नीचे कंट्रोल भी करूंगा, इस तरीके तीन चार बार मैंने कंट्रोल भी किया। रिलोड करके टेस्टिंग करूंगा तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से डेटा दिखेगा। अभी हम इसमें डायनेमिक काम करेंगे, फिलहाल आपको डिजाइनिंग बना रहा हूँ मैं। अब यहाँ पर देखिए जरा, ये टेबल आपका थोड़ा डेकोरेटेड होना चाहिए, इसलिए ऊपर की तरफ जाएंगे और जो टेबल है इसमें स्ट्रिप लगा देंगे, यानी कि जो टेबल है ना, ये रहा टेबल, इसमें टेबल स्ट्रिप्ड ये क्लास लगाएंगे तो लिखिए जरा टेबल हाइफन स्ट्रिप्ड, तो स्ट्रिप्ड में पी आपका सिंगल होगा, इसे लिखेंगे स्ट्रिप्ड, ठीक है। अब रिलोड करके टेस्टिंग देंगे तो डिजाइन आपका टेबल हो जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से डिजाइन हो गया आपका टेबल, टेबल स्ट्रिप लगा देना इस तरीके से, ठीक है। ये देखिए ये क्लास आपको जरूर लगा देना है ताकि आपका जो टेबल है वो इस तरीके से डिजाइन हो जाए। इतना हमने काम कर लिया। अब हमें क्या काम करना है, हमें मॉडल बनाना है। इस पर क्लिक करते ही मॉडल खुलना चाहिए। तो मॉडल का कोड आप कहीं पर भी कर सकते हो, ये जो रो है, ये जो कंटेनर है इसके बाहर भी कर सकते हो या कंटेनर के भी बाहर कर लीजिए, इसके बाहर यहाँ पर।
बॉडी के ऊपर करिए। तो डॉट लगा के एक मॉडल क्लास ले लीजिए डिव में, तो ये मैंने मॉडल लिया। उसके बाद डॉट लगा के मॉडल हाइफन डायलॉग, तो मॉडल हाइफन डायलॉग ये डिफाइन करेंगे। इसमें क्लास होता है मॉडल हाइफन डायलॉग। उसके बाद आपको फिर से डॉडल डॉट लगा के मॉडल हाइफन कंटेंट ये डिफाइन करना चाहिए, ठीक है। तो मॉडल हाइफन कंटेंट ये मैंने डिफाइन कर दिया। अब कंटेंट के अंदर मैं यहाँ पर डॉट लगा के आ, मैं मॉडल हाइफन हेडर डिफाइन करता हूँ। तो मॉडल हाइफन हेडर ये डिफाइन कर देंगे इस तरीके से। और यहाँ पर मैं लिखने वाला हूँ एच फोर का यूज करके लिख देता हूँ मैं, क्या लिखना है यहाँ पर मैं देख लेता हूँ क्या लिखना है। इस पर क्लिक करने के बाद मॉडल आता है, ऐड न्यू यूजर लिखना है। तो यहाँ पर लिख दीजिए जरा add new user, add new user ये मैंने डिफाइन कर दिया, ठीक है। Add you add new user, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए जरा, अभी ये मॉडल नहीं दिखेगा, रिलोड करेंगे तो मॉडल हमें नहीं दिखेगा। इस पर क्लिक करने पे मॉडल दिखाना है, तो आइए जरा यहाँ पर, और ये जो मॉडल है इसमें आईडी दीजिए जरा माई मॉडल, माई मॉडल ये डिफाइन कर देंगे। और जो बटन है उसमें जाके क्लिक करेंगे, कॉपी करिए इसको माई मॉडल को, और इस रो को ओपन करिए, नहीं इसको नहीं, हाँ इसको ओपन कर लीजिए और नीचे की तरफ जाके देखेंगे ये जो डिव है इसको ओपन करिए। इसके अंदर देखिए ये जो ऐड न्यू यूजर है इसमें आपको वो लगाना है, है ना। तो यहाँ पर आइए जरा data hyphen B S hyphen toggle ये डिफाइन करेंगे सबसे पहले, और इक्वल टू का सिंबल देंगे और इसमें हम मॉडल डिफाइन कर देंगे, data hyphen B S hyphen toggle model. और यहाँ पर हम एक और लगाएंगे data hyphen B S hyphen target, इसका यूज करेंगे और इक्वल टू का सिंबल देंगे, हैश लगा के हम ये माई मॉडल ये डिफाइन कर देंगे। तो जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा मॉडल दिख जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, मैंने रिलोड किया, इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए हमारा मॉडल दिखा, ये मॉडल दिखा। इस पर क्लिक करने के बाद तो इतना लगा देंगे तभी आपको मॉडल दिखेगा। ये दोनों चीज जरूर लगा देना है, जहां पर आप जिस पे क्लिक करने पे मॉडल दिखाना चाह रहे हो उसमें ये दोनों चीज लगा देंगे, डेटा बी एस टॉगल और data B S hyphen target. और ये क्या है, ये आईडी है मॉडल की, ये देखिए मॉडल की आईडी होगी, ठीक है। इसको मैच करना चाहिए यहाँ पर, ठीक। हैश लगा के लिखेंगे यहाँ पर, काम नहीं करेगा नहीं तो। इसको हमें सेंटर में दिखाना है, यानी कि जो हमारा डायलॉग है इसको बिल्कुल सेंटर में दिखाना है और थोड़ा बड़ा दिखाना है। तो आइए जरा, कुछ नहीं करना है आपको ज़्यादा, यहाँ पर नीचे की तरफ आइए, जो आपका मॉडल डायलॉग है इसमें आइए, डॉट ला के modal hyphen dialog hyphen centred, centred होता है, इसे डिफाइन कर देंगे सेंटर्ड। उसके बाद एक और क्लास लगाना है dot modal hyphen dialog hyphen L G, ये डिफाइन कर देंगे तो इससे बड़ा दिखेगा, ठीक है। तो मॉडल डायलॉग हाइफन सेंटर इसमें सेंटर में चला जाएगा और modal dialog hyphen L G define करेंगे तो ये बिल्कुल बीच में आएगा। लोड करके टेस्टिंग करेंगे, मैंने इस पर क्लिक किया, देखिए आया नहीं, कुछ गड़बड़ हो सकता है, आया क्यों नहीं, देख लेते हैं कहाँ चला गया। सेंटर की स्पेलिंग देख लेते हैं, मॉडल, अच्छा डॉट मैंने यहाँ पर सॉरी डॉट नहीं लगाना है, सिर्फ क्लास लगाना है, modal hyphen dialog hyphen center और modal hyphen dialog hyphen L G. Reload करके टेस्टिंग करेंगे, मैंने क्लिक किया, ये देखिए बिल्कुल सेंटर में है, लेकिन बड़ा क्यों नहीं हुआ ये, तो बड़ा नहीं हुआ। Modal hyphen dialog hyphen L G, एक काम करिए जरा modal modal hyphen L G करिए खाली, यहाँ पर इसमें मॉडल हाइफन एल जी करिए, रिलोड करके टेस्टिंग करते हैं, इस पर क्लिक करूँगा, हाँ मॉडल एल जी लिखना है, डायलॉग नहीं लिखना है इसके साथ, सिर्फ मॉडल एल जी लिखना है, तो इससे बड़ा दिखेगा, ठीक है। ये देखिए बड़ा दिखा। अब ये जो ऐड न्यू यूजर है इस पर और इसके बगल में बटन आना चाहिए, यानी कि जो क्लोज वाला बटन है, तो इसको मैं यहाँ से इंस्पेक्ट करके आ, मैं निकाल लूंगा। तो ये बटन है आपका, इसको मैं ऑन चेंज कर लेता हूँ, यानी कि एडिट एट html कर लूंगा और आपको कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी। मैं आपको बताता हूँ क्या मैंने किया।
आइए जरा हेडर के पास, ये जो हेडर है इसके जस्ट नीचे इस बटन को पेस्ट करूंगा तो आपको देख के लिख लेना है। देखिए एक बटन लेना है, उसके अंदर टाइप बटन, क्लास में B T N hyphen close और B G white, data hyphen B S hyphen dismiss को मॉडल, और ये आपको लगा, ये, ये जो लास्ट वाला है ये चीज़ लगाएं चाहे ना लगाएं इससे कोई मतलब नहीं, ये हटा दीजिए, इससे कोई मसला नहीं। तो मैंने ये, ये आप कहाँ गया, ये हमें हम लगाएं या ना लगाएं इससे कोई मसला नहीं है, आपको बस बटन डिफाइन करना है। तो मैंने बैक कर दिया, देख लीजिए ध्यान से क्या क्या लिखना है। तो ये है ना, यानी कि एक बटन लेना है, उसमें टाइप का वैल्यू बटन, क्लास में B T N hyphen close और बी जी वाइट, उसके बाद data hyphen B S hyphen dismiss modal, ये डिफाइन करेंगे तो इसमें इस पर क्लिक करने पे मॉडल आपका कट हो जाएगा, उसके साथ एक बटन आएगा। अभी तक हम जब क्लिक करते थे तो बटन नहीं आता था, यानी कि यहाँ पर बटन नहीं आता था, वो बटन आ जाएगा। रिलोड करेंगे, इस पर क्लिक करिए बटन आया, इस पर क्लिक करते ही मॉडल आपका कट हो जाएगा, है ना, इस तरीके से। तो ये हो गया। अब ये जो आपका हेडर है इसमें हमें बीजी ये लगाना है, बीजी ये लगाना है। इसके लिए क्या करेंगे, ये जो आपका हेडर है ना, ये आइए हेडर, इसमें आप BG hyphen sorry BG hyphen primary इसका यूज कर लीजिए। तो बीजी प्राइमरी जब यूज करेंगे तो इसमें बैकग्राउंड कलर आ जाएगा। आइए जरा रिलोड करके टेस्टिंग करते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए बैकग्राउंड कलर आएगा, लेकिन ये जो कलर है इसका चेंज होना चाहिए। तो आइए जरा इसको हम एच फाइव या एच थ्री से कर देते हैं, यहाँ पर एच थ्री कर लेंगे इस तरीके से, और टेक्स्ट हाइफन इसका क्लास लगाएंगे text hyphen white, text hyphen white ये डिफाइन कर देंगे तो इससे जो है कलर आ जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग कर लेते हैं इस चीज़ की। यहाँ पर क्लिक करूंगा तो देखिए इसमें कलर आ गया है ना, इस तरीके से ऐड न्यू यूजर इससे डिफाइन हुआ। आइकन नहीं लगाना है, अच्छा बोल्ड करना है इसको तो टेक्स्ट हाइफन बोल्ड कर देंगे, तो एफ डब्ल्यू बोल्ड डिफाइन करिए, तो एफ डब्ल्यू बोल्ड ये मैंने डिफाइन कर दिया तो ये थोड़ा बोल्ड दिखेगा, अच्छा अच्छा दिखेगा। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, इस पर क्लिक करिए, नहीं इस पर यानी कि अपने वाले में जाएंगे, रिलोड करिए, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए थोड़ा ये हमारा अच्छा दिखा, इस दिखा। इस पर क्लिक करने के बाद ये कट हो जाएगा। अब हमें मॉडल बॉडी बनाना है तो ये आपका रहा मॉडल हेडर, इसको मिनिमाइज कर दीजिए। इसके जस्ट नीचे मॉडल हेडर के जस्ट नीचे dot modal hyphen body, sorry modal hyphen body ये बनाना है, इसको एंटर करेंगे। इसके अंदर आपको क्या क्या बनाना है देख लीजिए जरा। इसके अंदर जाएंगे, देखिए ये बनाना है आपको name, email, DOB, mobile, password और ये इनपुट फील्ड बनाना है सारा। तो सबसे पहले आपको फॉर्म बना लेना है इसके अंदर, फॉर्म टेक को डिफाइन करेंगे इस तरीके से, एक्शन नहीं लगाएंगे इसके अंदर, ठीक है, एक्शन का कोई भी काम नहीं, ये हटा दीजिए। उसके बाद इंटर करेंगे और सबसे पहले तो डॉट लगा के फॉर्म हाइफन ग्रुप एक क्लास लेना है, फॉर्म हाइफन ग्रुप ये क्लास ले लेना है इस तरीके से। और यहाँ पर आपको स्पेन में लिखना है, स्पेन टैग का यूज करना है इस तरीके से। और यहाँ पर लिख देना है आपको, आ, मैंने लिख दिया नेम, मैंने नेम लिखा तो ऊपर की तरफ ये जो नेम आ रहा है ये दिखेगा इस तरीके से। इसके जस्ट नीचे हमें इनपुट फील्ड लगाना है, लेकिन इससे पहले हम क्लास लगा देंगे इसमें form hyphen form hyphen form hyphen group form hyphen group hyphen text, इसे डिफाइन, इसमें टेक्स्ट डिफाइन करने उसके बाद एंड में जाएंगे और यहाँ पर इनपुट फील्ड आपको डिफाइन करना है। तो इनपुट में क्लास लगाएंगे, टाइप में टेक्स्ट होगा, क्लास लगाएंगे फॉर्म हाइफन कंट्रोल, ठीक है, फॉर्म हाइफन कंट्रोल। रिलोड करके टेस्टिंग करते हैं कैसा दिखता है। एक के लिए टेस्टिंग कर लेंगे, फिर हम आगे काम करेंगे। इस पर क्लिक करिए, ये देखिए नेम हमारा <clears throat> इसमें नहीं दिखा, तो मेरे ख्याल से क्या होता है क्लास में मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा, तो इसमें जो क्लास लगा वो देख लेता हूँ मैं, इंस्पेक्ट कर लूँगा। तो क्लास क्या है इसमें, input hyphen group hyphen text ये होता है। मैंने form hyphen group hyphen text लिख दिया है, तो इसको आप कर देंगे input hyphen group hyphen text, ठीक है। तो इतना करने के बाद यहाँ पर आकर रिलोड करेंगे तो देखिए हमारा कुछ जो हमारा ये इधर दिख रहा था, अच्छा ये हमारा इधर दिखना चाहिए और ये इधर दिखना चाहिए, तो ये ऐसा क्यों नहीं हुआ? एक बार यहाँ पर फिर से जाइए, ऑन चेंज करेंगे इसमें और क्या क्लास लगाने देख लेंगे। अच्छा ये जो ऊपर वाला होगा ना फॉर्म हाइफन ग्रुप हमने दिया, इसमें इनपुट हाइफन ग्रुप होगा। यहाँ पर जहाँ पर हमने फॉर्म हाइफन ग्रुप दिया है ना, यहाँ पर ये रहा आपका फॉर्म, यहाँ पर इनपुट हाइफन ग्रुप होगा, इस तरीके डिफाइन करेंगे तो अब जो है वो अच्छा दिखेगा। रिलोड करके टेस्टिंग करिए, इस पर क्लिक करेंगे ऐड न्यू यूजर पे, तो देखिए हमारा इस दिखा, लेकिन ये थोड़ा सा ऊपर से नीचे दिखना चाहिए, इसके अंदर पैडिंग होना चाहिए, यानी कि जो मॉडल है ना इसके अंदर पैडिंग होना चाहिए, ये जो टी पी बॉडी है, तो ये जो हमारा बॉडी है इसके अंदर P hyphen sorry P hyphen three define कर देंगे, यानी कि पैडिंग थ्री, और ये जो है आपका एम बी हाइफन थ्री इसमें लगा दीजिए, मार्जिन बॉटम थ्री। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, मैंने रिलोड किया, यहाँ पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर जाकर मैंने रिलोड किया और यहाँ पर क्लिक करूंगा तो देखिए कुछ इस तरीके से बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है। अब हमें इसके नीचे और भी चीज़ों को बनाना है तो इसी को कॉपी पेस्ट कर लीजिए। मैंने कॉपी किया कंट्रोल सी करके, इसके जस्ट नीचे कंट्रोल we करूंगा, टाइप में आपका हो जाएगा ईमेल, यहाँ पर डिफाइन कर दीजिए इस तरीके से, और यहाँ पर आप ईमेल कर दीजिए, ठीक है। मैंने ईमेल कर दिया, उसके बाद फॉर्म हाइफन कंट्रोल रहेगा, इसको कॉपी पेस्ट करिए फिर से, और यहाँ पर हम कर देंगे कंट्रोल we, यहाँ पर हम कर देंगे डी ओ बी, तो डी ओ बी डिफाइन कर दिए इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर आपको कर देना है डेट, यानी कि यहाँ पर डेट हो जाएगा, और यहाँ पर हम कर देंगे फॉर्म हाइफन कंट्रोल, ठीक है। उसके बाद इसको कॉपी पेस्ट करेंगे फिर से, ठीक है, जस्ट नीचे, और यहाँ पर कर देंगे हम मोबाइल, मोबाइल, और यहाँ पर हम कर देंगे नंबर, यानी कि जो इसका टाइप है इसको नंबर कर देंगे इस तरीके से। उसके बाद एक बार और कॉपी पेस्ट करेंगे इस तरीके से, यहाँ पर क्या हो जाएगा प्रोफाइल, तो प्रोफाइल इस तरीके डिफाइन करेंगे, और यहाँ पर हम कर देंगे फाइल, ताकि फाइल सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाए। रिलोड करके टेस्टिंग करिए, मैंने रिलोड किया, इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए कुछ इस तरीके से दिखा। यहाँ पर प्रोफाइल ना लिखेंगे, चूज फाइल ऑलरेडी आ रहा है, तो प्रोफाइल वाला जो स्पेन है इसको हटा दिए, यहाँ से मैंने हटा दिया। रिलोड करेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारा दिखेगा, ये देखिए बिल्कुल अच्छा। रिलोड हमने क्या किया, रिलोड कर लेंगे, हाँ ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है। हमें इसके नीचे बटन बनाना है, यानी कि यहाँ पर आइए जरा, दो बटन बनाने हैं इसके जस्ट नीचे यहाँ पर, तो अपडेट का और रजिस्टर का बटन बनाना है। तो आइए जरा इसके जस्ट नीचे हमें अपडेट का और रजिस्टर का बटन बनाना है। तो क्या करेंगे हम, इसके जस्ट नीचे यहाँ पर आपको सबसे पहले एक बटन बनाना है, तो डॉट बटन लिखेंगे इस तरीके से, ठीक है, बटन, और दो बटन बनाना है, जिसे कॉपी पेस्ट करिए, दोनों में ही क्लास लगाइए इस तरीके से, यानी कि दोनों में ही जाएंगे इस तरीके से। और यहाँ पर हम सॉरी इसमें क्लास लगा देंगे हम बी टी एन और बी सॉरी बी टी एन लगाएंगे, उसके बाद B T N hyphen danger ये लगा देंगे, ठीक है। बी टी एन आप चाहें तो बी टी एन मत लगाइए, यहाँ पर बी टी एन मत लगाइए, क्यों अभी मैं आपको समझाता हूँ। बी टी एन लगाने से bootstrap फॉर्म में डेकोरेट हो जाता है, ठीक है।
मैंने बीटीएन लगाया, बीटीएन हटा दिया, बीटीएन हाइफन डेंजर, और इसको मैं कर देता हूँ, मैं इसको कर देता हूँ बीटीएन डेंजर के, ये, ये डेंजर रहेगा और ये आपका हो जाएगा प्राइमरी, ठीक है, इसको प्राइमरी कर देंगे। उसके बाद इसमें आपको बॉर्डर जीरो करना है, यानी कि बॉर्डर जीरो ये डिफाइन कर देना, बॉर्डर जीरो। उसके बाद आपको पी हाइफन थ्री इसमें डिफाइन करना है, पैडिंग थ्री। इसके अंदर जाएंगे यहाँ पर और यहाँ पर भी जाएंगे, आपको क्या लिखना है, आइकन टैग लेना है। सबसे पहले आई टैग क्लास डिफाइन करना है, इस से क्लास ये फा फा हाइफन एडिट ये डिफाइन कर देना है, और इसमें आपको फाफा हाइफन ऐड डिफाइन कर देना है, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पर क्या लिखना है वो देख लेंगे। तो लिखना क्या है, अपडेट लिखना है और रजिस्टर लिखना है। तो इसमें आप सबसे पहले यहाँ पर रजिस्टर लिख दीजिए और यहाँ पर आपको क्या लिखना है, अपडेट लिखना है। तो यहाँ पर आप अपडेट लिख दीजिए, ठीक से मैंने अपडेट लिखा, ठीक है। एक बार रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे। मैंने यहाँ पर आके रिलोड किया, यहाँ पर क्लिक करूंगा तो देखिए बटन हमारा इस से यहाँ पर दिखा, ठीक है। यह बटन थोड़ा छोटा होना चाहिए, तो बटन थोड़ा छोटा होना चाहिए, इसके लिए ये जो पैडिंग आपने लगाया इसको थोड़ा टू कर दीजिए, इसको भी टू कर देंगे। एक और क्लास लगाएंगे इसके अंदर, टू कर देंगे। एक और क्लास लगाएंगे हम इसके अंदर, कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड करूंगा। एक और क्लास लगाएंगे इसके अंदर हम फ्लोट हाइफन एंड, तो फ्लोट हाइफन एंड ये डिफाइन कर दिए, फ्लोट हाइफन एंड, तो ये इधर चला आएगा। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, देखिए हमारा जो बटन है वो इस साइड दिखना चाहिए, लेकिन आया नहीं। देख लेते हैं क्या मिस्टेक हो सकता है। फ्लोट, देखिए स्पेलिंग मिस्टेक है फ्लोट हाइफन एंड की, तो मैं सही कर देता हूँ। फ्लोट की स्पेलिंग मैंने सही कर दिया। अब रिलोड करके टेस्टिंग करूंगा तो जो बटन है हमारा वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर इधर आ जाएगा। ये देखिए ना, इसमें बटन में गैप चाहिए, तो बटन में गैप चाहिए, इसके लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पर आइए जरा, और यहाँ पर हम डिफाइन कर देंगे M X, M X hyphen one two define करेंगे। इसमें M X hyphen two, sorry M X लिखना है आपको, ध्यान से देखिए, एम एक्स हाइफन टू ये डिफाइन करेंगे, लेकिन आपको इसमें नहीं डिफाइन करना है ये चीज़, नीचे वाले में नहीं डिफाइन करना है। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो देखिए कुछ हमारा इस बटन में गैप दिखेगा। ये देखिए गैप दिखा, इसमें, इसमें आपका ऐड का होना चाहिए, और इसमें जो है आइकन, आइकन चेंज हो गया, तो आइकन हम ऊपर, यानी कि जो ऊपर वाला है फाफा ऐड, इसमें एडिट कर दीजिए, इधर वाले में, नीचे वाले में, उसमें आपको ऐड कर देना, फाफा ऐड इसमें कर देना, ठीक है। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो कुछ हमारा इस तरीके से दिखेगा। अब हमें क्या करना है, ये थोड़ा एनिमेट होता होना चाहिए। अभी ये डायरेक्ट खुल जाता है, लेकिन ये थोड़ा एनिमेट होता होना चाहिए। इसके लिए क्या करेंगे, हमारे पास एनिमेशन का क्लास है, उसको यूज कर लेंगे। तो मॉडल के अंदर जाइए, ये जो मॉडल है आपका ऊपर की तरफ, इसी में आपको क्लास लगाना है। लिखिए जरा एनिमेट डबल अंडरस्कोर एनिमेटेड, उसके बाद फिर से स्पेस देंगे animate double underscore zoom in, यानी कि लिखना है इस से जूम इन, ये डिफाइन कर देना है। तो जब भी आप क्लिक करेंगे एनिमेशन इसमें लग जाएगा और जूम इन होता हुआ आएगा। ये देखिए ना कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो इतना क्लास आपको लगाना है, ध्यान से देख लीजिए जरा क्या लगाया मैंने, एनिमेट डबल अंडरस्कोर, ये डबल अंडरस्कोर है यहाँ पर एनिमेटेड, फिर से animate double underscore zoom in, ये मैंने लगाया है। रिलोड करके टेस्टिंग करिए, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा कुछ इस तरीके से डिजाइन हो गया है ना। ये देखिए कितना बेहतरीन हमने डिजाइन बना लिया। आगे का काम हम नेक्स्ट पार्ट में, यानी कि ऐड करने का काम नेक्स्ट पार्ट में। और ये जो बटन है इसको डिसेबल रखना है पहले से, तो नीचे की तरफ आइए, देखिए ये आपका बटन रहा एडिट वाला, इसमें डिसेबल आपका क्लास लगा देंगे, तो डिसेबल्ड, तो ये इस पर क्लिक नहीं होगा, डिसेबल डिफाइन कर देंगे और इसमें टाइप एट्रीब्यूट का वैल्यू <clears throat> बटन कर देंगे, ठीक है। <clears throat> तो इतना कर देना, डिसेबल लगा देना है और टाइप एट्रीब्यूट का वैल्यू बटन डिफाइन कर देना है। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो ये देखिए पहले से अभी डिसेबल्ड हो जाएगा। यहाँ पर मैंने क्लिक किया, ये देखिए अब ये डिसेबल है, है ना, इसमें डिसेबल्ड का कलर आ गया, ठीक है। अच्छा, इस पर क्लिक नहीं होना चाहिए, डिसेबल्ड हो जाए तो, तो देख लेंगे स्पेलिंग मिस्टेक हो सकता है डिसेबल्ड की। डिसेबल्ड मैंने ये लगाया तो यहाँ पर मत लगाइए डिसेबल्ड, आप इधर लगा दीजिए डिसेबल्ड, यानी कि डिसेबल्ड एट्रीब्यूट का उसके लिए, ठीक है। अब रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो इसमें जो है हमारा डिसेबल्ड का बटन दिख जाएगा। ये देखिए ना डिसेबल्ड हो गया, अब इस पर क्लिक नहीं होगा, है ना। ये देखिए ये डिसेबल्ड है, इस पर क्लिक नहीं होगा। आई होप आप लोग का क्लियर होगा। अगर कुछ भी इशू है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। इतना डिजाइन बना लेना है, आगे काम, काम हम नेक्स्ट पार्ट में अचीव करेंगे। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon.